अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़े की पकौड़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि आप इफ़्तार में रमज़ान में बना सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी बनती है। आज हम बनाएंगे आलू और पालक की प्याज के पकौड़े और ये बहुत ही बेहतरीन बनती है। इसी के साथ मैं आपके साथ चटनी की भी रेसिपी शेयर करूँगी, जो कि पकौड़ों के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। चलिए रेसिपी करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले एक बोल में शामिल करेंगे आलू और आलू को आपने इस तरह से पतले और लंबे स्ट्राइप्स में कट करना है और ये हाफ़ कप जितने होंगे। इसी के साथ हम प्याज डाल देंगे। मीडियम साइज़ की प्याज को आपने स्लाइस करके डालना है। इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे पालक। पालक को अच्छी तरह से वॉश करके स्ट्राइप्स में कट कर लें और इसे शामिल कर दें। अब इसमें हम शामिल करेंगे बेसन और ये बेसन हाफ़ कप से थोड़ा ज़्यादा है। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे कॉर्नफ्लावर तकरीबन चार से पाँच बड़े चम्मच। वन टीस्पून डालेंगे नमक, वन टीस्पून डालेंगे धनिया पाउडर, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून अजवाइन क्रश करके डालना है, वन टीस्पून डालेंगे चाट मसाला पाउडर या फिर आमचूर पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है। इस तरह से प्याज, आलू और पालक के पकौड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो अगर आपने इस तरह से कभी ट्राई नहीं किया है तो आपने ट्राई ज़रूर से करना है, बहुत ही अच्छी लगती है। तो जैसे ही मिक्स हो चुकी थी, मैंने इसमें शामिल किया है एक pinch baking soda. Baking soda जिसे मीठा सोडा कहते हैं, और अच्छे तरह से मिला ली। इसके बाद इसमें मैंने पानी शामिल किया है, तो आपने थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी शामिल करना है। तो दो से तीन टेबलस्पून पानी डाल दें। इसके बाद इसमें मैंने शामिल किया है हल्दी पाउडर, वन फोर टीस्पून मैंने डाला था, इससे कलर अच्छी आएगी पकौड़ों में। और अच्छी तरह से इसे दोबारा से मैंने मिक्स किया है और ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है फ्राई करने के लिए। और ये अच्छी तरह से बाइंड भी हो रही है, तो इनको फ्राई कर लेते हैं। ज़्यादा देर नहीं छोड़ना है क्योंकि इसमें हमने नमक डाला है और नमक से पानी रिलीज़ होगी। अगर पानी रिलीज़ होती है तो दो तीन चम्मच आप मैदा मिला लें। ऑयल मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम में गर्म कर लिया है, तो इसमें पकौड़े शामिल करते जाएं। हाथों से भी आप डाल सकते हैं और स्पून से भी डाल सकते हैं। और जब पकौड़े थोड़े से फर्म हो जाएंगे तो इन्हें हम टर्न कर देंगे और दोनों साइड से अच्छी तरह से इनको हमने फ्राई कर लेना है जब तक इनमें लाइट गोल्डन कलर नहीं आ जाती। तो इस तरह से टर्न करते हुए मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है और बहुत ही बेहतरीन कलर आ चुकी है। तो इनको अब हम निकाल लेंगे। बिल्कुल ये क्रिस्पी बन के तैयार हुई हैं। तो इसे आप रमज़ान में इफ्तार में बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगेंगी। इन्हें निकाल के आप एक टिश्यू पेपर पर रख दें ताकि इनकी जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सोख हो जाए।
चलिए इसके साथ एक मज़ेदार चटनी भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे एक मैंने ग्राइंडर लिया है, इसमें शामिल कर देंगे तकरीबन हाफ़ कप है धनिया। इन्हें आपने स्टेम के साथ ही डालना है, बस रूट्स हटा दें। और इसके बाद इसमें शामिल कर देंगे वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून डाल देंगे लेमन जूस, हाफ़ टी स्पून डालेंगे ज़ीरा, थोड़े से हींग डाल देंगे, इससे फ्लेवर अच्छी आती है। और इसके बाद इसमें मैंने डाले हैं तकरीबन टू टेबल स्पून बारीक वाली सेव। इसके प्लेस में आप डाल सकते हैं रोस्टेड चना दाल, इससे हमारी चटनी की कलर डार्क नहीं होंगी। और साथ ही में यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्चें ली हैं, आप यहाँ पे एक या दो या तीन डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा पानी डाल देंगे, तकरीबन दो से तीन टेबलस्पून। और इस तरह से हमारी बहुत ही बेहतरीन और मज़े की चटनी तैयार हो जाएगी। इसे आप समोसे के साथ, पकौड़े के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। और इस चटनी को आप काफ़ी टाइम तक स्टोर कर सकते हैं। तो बेहतरीन से पकौड़े भी तैयार हैं इस चटनी के साथ। तो ट्राई ज़रूर से करें, बहुत ही मज़ेदार बनती है। इफ्तार के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है और ऑलमोस्ट हर घर पे पकौड़े ज़रूर से बनते हैं रमज़ान में। तो इस तरह से बना के देखें, इंशाअल्लाह बहुत ही अच्छी लगेंगी। रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें और मुझसे अपनी फ़ीडबैक भी लाजमी शेयर करें। I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। मिलती हो नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह।
अल्लाह।
हाफिज़।